Welcome to Stack Guruji. इस वीडियो में पंचायती राज विभाग में जो विज्ञप्ति आई है जूनियर इंजीनियर को 1875 पद के ऊपर, जहां पर यदि आपने diploma in civil engineering, BTech या बीई किया है सिविल इंजीनियरिंग में, तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। आर्किटेक्ट एंड कंसल्टिंग इंजीनियर की वैकेंसी है। PRD के ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट वाइज वैकेंसी है और जो आपकी मेरिट भी प्रिपेयर होगी डिस्ट्रिक्ट वाइज बनेगी। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आपको पूरा कंप्लीट फॉर्म कैसे फिल करना है और मैं आपको पूरे फॉर्म का प्रोसेस भी बताऊंगा। फॉर्म को फिल करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में P R D finance dot G O V dot in की लिंक है, वहां से आप ओपन करेंगे तो इस तरीके का एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा, जहां पे क्लियरली मेंशन है application for form for post of architect slash consulting engineer civil, जहां पे आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन, ये मैं आपको पूरी चीज़ें एक्सप्लेन भी करूंगा कि कैसे आपको फिल करना है, वर्क एक्सपीरियंस लिखना है, सर्टिफिकेट क्या मेंशन करना है, ग्रेजुएशन, तो इस चीज़ को हम डिस्कस करेंगे। साथ में जो इम्पैनलमेंट ऑफ 1875 पोस्ट है, इसके कुछ डिटेल्स और कुछ इंस्ट्रक्शन भी आपसे डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, फॉर्म की डेट 1 जून 2022 से फॉर्म स्टार्ट है और इसकी आखिरी दिनांक 15 जून 2022 है। तो सबसे पहले आ जाते हैं डिटेल एडवर्टाइजमेंट से भी पहले इंस्ट्रक्शन को ध्यान देते हैं। जी हाँ, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा पंचायती राज विभाग PRD फाइनेंस ने कुछ इंस्ट्रक्शन जारी किए हैं, उस इंस्ट्रक्शन को देख लेते हैं। तो आपको यदि फॉर्म को फिल करना है, इंस्ट्रक्शन ऑफ फिलिंग फॉर्म, सबसे पहले तो आपको P R D finance U P dot G O V dot in website पे जाना है। यहाँ पर क्लिक करना है इम्पैनलमेंट ऑफ 1875 आर्किटेक्ट स्लैश कंसल्टिंग इंजीनियर, और उसके बाद जो, जो एप्लीकेशन लिंक है, एप्लीकेशन लिंक को क्लिक करेंगे तो जो मैंने आपको फॉर्म अभी दिखाया था उस प्रकार का फॉर्म ओपन हो जाएगा और उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप इजीली उसको क्लिक कर कर फॉर्म पे आ जाएंगे। उसके बाद आपको जो भी डिटेल्स है, स्टेप 4 क्या है, जो आपकी अपने बेसिक डिटेल्स हैं उसको फिल करना है और फिल करने के बाद सेव एंड प्रोसीड कर देना है। फिर नाउ जो पॉपअप मेनू होगा वो अपेयर होगा, वहाँ पे आप रिकॉर्ड सेव सक्सेसफुली पर ओके क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, आपको अपने डॉक्यूमेंट्स के पीडीएफ बनाने हैं और उस पीडीएफ की जो साइज है 200 केबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और वहाँ से आप उसको अपलोड करना है। अपलोड होने के बाद जो पॉपअप है वो डॉक्यूमेंट अपलोड सक्सेसफुली का आएगा, वहाँ पे आपको ओके पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको फाइनल सबमिट करना है और पॉपअप के माध्यम से फाइनल सबमिट कर देना है। तो ये पंचायती राज विभाग की तरफ से इंस्ट्रक्शन आई है। तो फॉर्म भरने से पहले एक बार कंप्लीट जो इनका आर्टिकल है उसको भी देख लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं डिटेल एडवर्टाइजमेंट है इनका पंचायती राज विभाग का, और जिसमें सभी चीज़ में पंचायती राज विभाग का सिलेक्शन क्राइटेरिया को डिस्कस कर लेते हैं। इसके बाद हम फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले जो क्राइटेरिया है, यदि आपने बीटेक बी या डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग किया है, यदि आपने 40 परसेंट से कम मार्क्स अटेंड किए हैं तो आपको इसके कोई मार्क्स नहीं मिलेंगे। और यदि चाल इकतालीस परसेंट से लेके 80 परसेंट तक आपने मार्क्स लिए हैं तो पर मार्क्स आपको एक परसेंट का इंक्रीमेंट मिलेगा। जैसे कि मान लेते हैं आपके डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग में आपके 78 परसेंट आए हैं, या फिर आप मान लीजिए आपके बीटेक में भी आपके 78 परसेंट अंक आए हैं, तो आपको यहाँ पर मिलेगा 40 में 38 नंबर। यदि मान लेते हैं कि आपके डिप्लोमा या बीटेक में आए हैं बहत्तर परसेंट मार्क्स ओवरऑल, तो आपको यहाँ पे मिलेंगे बत्तीस अंक इस 40 के अंदर। तो ये हुआ पहली क्राइटेरिया। और यदि आपके इक्यासी से 100 परसेंट के बीच में भी हैं तो आपको 40 नंबर ही अवार्ड होंगे, यानी कि जो मैक्सिमम मार्क्स हैं आपको यहाँ पे 40 ही मिलेंगे 40 में। सेकंड क्राइटेरिया है आपकी क्वालिफिकेशन के ऊपर। यदि आपने डिग्री किया है यानी कि बीटेक, बी या बैचलर इन आर्किटेक्ट, तो आपको यहाँ पे 20 नंबर मिलेंगे। यदि आपने डिप्लोमा किया है तो आपको 10 नंबर मिलेंगे। यदि आपने दोनों किया है तो भी आपको 20 नंबर मिलेंगे। यदि आपने केवल बीटेक किया है तो भी 20 नंबर मिलेंगे, केवल डिप्लोमा किया है तो आपको 10 नंबर मिलेंगे। फिर बात आती है वर्क एक्सपीरियंस की। अगर एक साल से कम का एक्सपीरियंस है तो आपको कोई मार्क्स नहीं मिलेंगे। यदि एक साल से दो साल का एक्सपीरियंस है तो आपको दस नंबर मिलेंगे। दो साल से तीन साल के एक्सपीरियंस में बीस नंबर और तीन साल से अधिक एक्सपीरियंस होने पे आपको तीस नंबर मिलेंगे। इसमें जो अधिकतम मार्क्स हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं तीस नंबर का है एक्सपीरियंस क्राइटेरिया। चौथा क्राइटेरिया में आ जाते हैं जिसमें सर्टिफिकेशन की बात की गई है, जिसमें मैक्सिमम मार्क्स टेन है। जहाँ पे यदि आपने एनसीसी या स्टेट लेवल पे कोई स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है तो आपको पाँच नंबर मिलेंगे। स्काउट गाइड किया है तो यहाँ पे तीन नंबर मिलेंगे। ध्यान दीजिएगा इस क्राइटेरिया के अंदर आपको मैक्सिमम दस मार्क्स ही मिलेंगे। जी हाँ, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। आप अगर आपके पास ये तीनों चीज़ हैं तो पाँच दस तीन तेरह, आपको तेरह नंबर नहीं मिलेंगे, आप दस नंबर के लिए ही एलिजिबल हैं। यानी कि आप इस क्राइटेरिया से मैक्सिमम दस नंबर ही ले सकते हैं। जैसा कि अगर हम मान लेते हैं आपने एनसीसी का सी सर्टिफिकेट भी किया है और एनसीसी या फिर स्काउट गाइड का सर्टिफिकेट किया है तो आपको पाँच तीन आठ नंबर मिलेंगे। यदि आपने आप ये भी आपने ये किया है और आपने ये किया है तो आपको दस नंबर मिलेंगे, यानी कि ओ लेवल का सर्टिफिकेट है या फिर एक साल का कोई भी कंप्यूटर कोर्स जो कि एक साल का कोर्स होना चाहिए, या फिर आप ए डी सी ए कर लीजिए, advance diploma in computer application, या फिर डी सी ए कर लीजिए, डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन, तो यहाँ पर आपका ये चीज़ वैलिड होगा। लेकिन इन्होंने एक चीज़ और मेंशन किया है, वो जो कंप्यूटर कोर्स या सर्टिफिकेशन होना चाहिए कोई भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से होना चाहिए और ड्यूरेशन एक साल से कम नहीं होना चाहिए।
तो इस प्रकार से ये आपके 100 नंबर हुए। जो आपकी मेरिट लिस्ट है वो प्रिपेयर की जाएगी एबव पैरामीटर पे, जैसे कि सभी डिस्ट्रिक्ट की अलग-अलग मेरिट बनेगी। यदि आप लखनऊ से हैं, इलाहाबाद से हैं, वाराणसी से हैं, शाहजहाँपुर से हैं, बरेली से हैं, कहीं से भी होंगे, उत्तर प्रदेश के 75 में से किसी ज़िले से भी होंगे, हर ज़िले की अलग मेरिट बनेगी, यानी कि जिलावार मेरिट बनेगी, डिस्ट्रिक्ट वाइज मेरिट बनेगी। तो यहाँ पर जो आपकी मेरिट है वो फ्लक्चुएट कर सकती है। हो सकती है जो डिस्ट्रिक्ट है, जो जैसे लखनऊ, कानपुर, वाराणसी, इलाहाबाद, इन डिस्ट्रिक्ट की मेरिट वो ज़्यादा बने और बाकी जो नॉन फेमस डिस्ट्रिक्ट है, यानी कि जहाँ पे लोगों का इंटरेस्ट कम होता है, उन डिस्ट्रिक्ट की मेरिट कम बनेगी। तो यहाँ पर ये इन, इस तरीके से कंट्रीब्यूशन है। बाकी आपको आने वाले वीडियोज़ में ये भी डिस्कस करेंगे कि किस डिस्ट्रिक्ट की क्या मेरिट बन सकती है, क्या एनालिसिस हो सकता है। फॉर्म अप्लाई होने के बाद जिस हिसाब से जितने फॉर्म पड़े होंगे उस हिसाब से इस चीज़ को एनालाइज करके आपके सामने रिपोर्ट प्रस्तुत कर पाएंगे। अब आ जाते हैं पंचायती राज की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहां पर हमने फॉर्म ओपन कर लिया है। तो यहां पे आप देख सकते हैं application for the post of architect slash consulting engineer civil. तो सबसे पहले आपको PRD फाइनेंस की वेबसाइट पे जाना है। यहाँ पर जब आप फॉर्म खोलने के बाद सबसे पहले आपको अपने पर्सनल डिटेल्स फिल करने हैं। एप्लीकेंट का अपना पूरा नाम, जो भी आपके हाई स्कूल का सर्टिफिकेशन है उसमें आपका जो कंप्लीट नेम है वहाँ पे आपको यहाँ पे ये फिल करना है। उसके बाद आपको अपना मदर्स नेम फिल करना है, माताजी का नाम, उसके बाद फादर्स नेम यानी कि पिताजी का नाम यहाँ पे फिल करना है। फिर आपको जेंडर फिल करना है। जेंडर के बाद आपको अपनी कैटेगरी फिल करनी है। कैटेगरी में मैं आपको यहाँ दिखा भी देता हूँ, S C, S T, O B C, U R, इस तरीके से कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। फिर आपको अपना होम डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, जो भी आपका होम डिस्ट्रिक्ट है होम डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट करना है। आपको परमानेंट एड्रेस, कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस, फिर डेट ऑफ बर्थ, जो भी हाई स्कूल की डेट ऑफ बर्थ है, आधार कार्ड का नंबर, ईमेल और मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। फिर एकेडमिक की बात करें तो एकेडमिक में यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है कि यदि आपके परसेंटेज कुछ भी हो, यदि वो पॉइंट्स में परसेंटेज आते हैं तो भी आपको, जैसे मान लेते हैं कि आपके परसेंटेज हैं अस्सी दशमलव नौ, यदि आपके अस्सी दशमलव नौ दो परसेंट हैं, या फिर मान लेते हैं आपके परसेंटेज हैं पचहत्तर दशमलव छः पाँच, तो आपको यहाँ पर पचहत्तर फिल करना है इस बॉक्स के अंदर। ऐसी यहाँ पे इंस्ट्रक्शन लिखा हुआ है। जैसे इन्होंने लिखा है कि यदि आपके परसेंटेज हैं पैंतालीस दशमलव छः तीन, तो आपको इस बॉक्स, बॉक्स के अंदर पैंतालीस ही फिल करना है। तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि आपने बीटेक किया है, बीई किया है, या फिर बैचलर इन आर्किटेक्ट किया है, या फिर डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग किया है, उस हिसाब से आप सेलेक्ट करके यहाँ पे भरना है। फिर आपको नेक्स्ट सर्टिफिकेशन, यदि आपने एनसीसी किया है तो एनसीसी, स्काउट गाइड या डिस्ट्रिक्ट का सर्टिफिकेट है तो डिस्ट्रिक्ट का सर्टिफिकेट, नहीं किया है तो आप ब्लैंक्स छोड़ सकते हैं। यदि आपने एक साल का कंप्यूटर कोर्स या ओ लेवल है तो आप यहाँ से टिक करना है। कंपनी में जो भी आपके एक्सपीरियंस है आपको यहाँ पे अपने एक्सपीरियंस को सेलेक्ट करना है। जो भी कंपनीज के एक्सपीरियंस है जिसमें उनका serial name, sector, company name, designation, क्या वर्क किया था, किस पीरियड से लेके किस पीरियड तक वर्क था, किस महीने से और किस साल तक का क्या काम था, उस चीज़ को आपको डिपार्टमेंट वाइज प्रोसीड करना है। यहाँ से प्रोसीड करने के बाद अगले स्टेप में आपको डॉक्यूमेंट्स की पीडीएफ अपलोड करनी है जो कि 200 केबी के अंदर होगी और उसके बाद सबमिट कर देनी है। इस प्रकार से आपको पूरे फॉर्म को फिल करना है। एक बार मैं फिर से आपको इंस्ट्रक्शन दिखा देता हूँ। यहाँ पर इंस्ट्रक्शन में ये चीज़ें मेंशन है। पहले स्टेप में आपको P R D finance dot G O V dot in website पे जाना है। Empanelment of 1875 architect slash consulting engineer पे जाना है। वहाँ से जो एप्लीकेशन लिंक है, एप्लीकेशन लिंक पे क्लिक करना है। एप्लीकेशन लिंक खुल के बाद आपका फॉर्म ओपन हो जाएगा, जो कि मैंने फॉर्म आपको दिखाया था। फॉर्म दिखाने के बाद आपको पूरे फॉर्म को फिल करना है। फिल करके सेव इन प्रोसीड कर देना है। पॉपअप मेनू दिखेगा, वहाँ से रिकॉर्ड को सेव करने के ऑप्शन आएगा, तो सेव सक्सेसफुली के बाद क्लिक ओके करना है। उसके बाद आपको सारे पीडीएफ्स यानी कि जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, चाहे आपका डिप्लोमा हो, डिग्री हो, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट हो, उन सभी को पीडीएफ अपलोड करना है। पीडीएफ का साइज़ 200 केबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उसके बाद आपको अपलोड कर देना है। उसके बाद पॉपअप में सक्सेसफुली सेव आएगा, जहाँ पे आपको ओके क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको फाइनल सबमिशन पे टिक करके फाइनल सबमिट करना है और पॉपअप में फाइनल सबमिट फॉर्म कर देना है। इस प्रकार आप पंचायती राज विभाग में डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग या बीटेक या बैचलर इन आर्किटेक्ट के माध्यम से जो आर्किटेक्ट और कंसल्टिंग इंजीनियर का जो फॉर्म है आपका फिल हो जाएगा। फॉर्म की आखिरी दिनांक 15 जून 2022 है। फॉर्म की कोई फॉर्म फीस नहीं है, तो आप सभी फॉर्म को ज़्यादा से ज़्यादा अप्लाई करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि वो भी अप्लाई कर सकें। और ये वैकेंसी डिस्ट्रिक्ट वाइज है।